गुड मॉर्निंग और आफ इव आज के 11 बायो क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है बने रहने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब जिरूर करेंगे जिसे आएक का वीडियो का नोटिपिकेशन आपको आसानी से मिलता रहे है चलिए आज हम लोग फर्स शेक्टर का कु क्लासिस में पढ़ेंगे बाइनोमियल नोमेन क्लेचर दुई नाम पदती इसको कहते हैं अब दिमाग में यह रहे देखिए यह आपका इंपोर्टेंट है जैसे आप कहते हैं आम आम का बेग्यानिक नाम आम का बायोजिकल नेम आप जानते होंगे क्या करते हैं आम का और साथ साथ में हुमन का बेग्यानिक नाम भी आप जानते होंगे मनुस्त का बेग्यानिक नाम होमो सेपियंस है होमो सेपियंस ग्यानी मानब का ग्यानी मानब का बायोजिकल नेम क्या है होमो सेपियंस आप कहते हैं आम का मैंगी फेरा इंडिका कहते हैं इसी परकार दुनिय में नहीं आपाता है आम को तेलगू में कुछ और करते हैं कंडर में कुछ और करते हैं बंगाली में कुछ और करते हैं हम लोग अपनी भासा में कुछ और करते हैं आम को आम करते हैं अंगरेशी में मैंगो करते हैं संस्कीत में आम्र करते हैं और इसके साथ साथ और भी भासा कंड़ भासा हो गया, तेलगु भासा हो गया, बेंगॉली भासा हो गया, मराटी भासा हो गया, सभी भासा में आम का अलग अलग नाम है, लेकिन एक नाम अगर कहें, तो बाइनोमियल नोमिनक्लेचर में, वो सभी जगह आप अगर महेंगी फिरा इंडिका कहेंगे, तो आम भ पुरीसा में बोले या आप जाकर के महराष्ट में बोले अगर मैंगी फेरा हिंडिका करते हैं तो सभी को समझ में आ जाएगा कि आप आम के बारे में कह रहे हैं इतना दिमाग में आपका होना चाहिए आज हम लोग क्लास के बारे में पढ़ेंगे बाइनोमियल नोमेनिक प् करते हैं दूवी नाम पदटी दूवी नाम पदटी करते हैं इसको हिंदी में दूवी नाम पदटी करते हैं और अंग्रेशी में बाइनोमियल नोमेनिक क्लेशर करते हैं बाइनोमियल नोमेनिक क्लेशर इसको हम लोग किस में कहेंगे बाइनोमियल नोमेनिक प्रेशर हम ल दूवी नाम पदती है क्या तो संसार में पर्टेक जीव जो होता है उसका उसका इस दो नाम से उसको जाना जाता है और इसी को कहा जाता है दूवी नाम पदती कहा जाता है जैसे हम लोग में लगता है होमो सेपियेंस लगता है ठीक है अगर आम में लगता है तो मेंगी फेर का इंडिका लगता है अगर हम लोग कहते हैं कि अगर मतर है तो पाईसम सटाइवं लगता है गाय है तो बॉस इंडिकस कहते हैं क्राइटिकॉम एस्टिवं कहते हैं तो इस बैंज्ञानिक नाम होता है तो अगर बैयलोजिकल करें तो फूरा होता है दो अगर लएगा तब पूरा होगा इसमें इसलिए दूई नाम बत्ति कहा गया है इसमें दो पहला जनेरिक नेम पहला जनेरिक नेम और दूसरा होता है अस्पेसिस नेम होता है ठीक है ना तो पहला जीन का नाम होता है बंस का नाम होता है और दूसरा होता है जाती का नाम प होमो क्या बंस, सेपियंस क्या, सेपियंस क्या जाती, होमो इरेक्टस कहते हैं, अगर हम लोग कहते हैं, हम लोग कहीं, अगर लें, तो होमो सेपियंस कहते हैं, होमो सेपियंस लग गिया, अगर हम लोग कहते हैं, होमो इरेक्टस कहते हैं, तो देखिए, नहां पर होमो हैविल हैविस करते हैं तो हम लोग क्या इसमें जाने हम लोग देखते हैं कि होमो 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 तीनों में होमो लगा हुआ है अठाक इसका यह वंस जो है इसका जीनस जो है वंस का है अठाक इसका जीनस करते हैं वह जीनस तीनों का तो एक समान है वह इसमें जाती जो है इसका जाती अल लग है इसका जाती अलग है ए जाती में अंतर है लेकिन बंस क्या है इसमें एक समान है देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर है तो यहाँ पर होमो हुमो होमो सेपींस होमो इरेक्टस होमो है भी इस इसका मतलब क्या हुआ भाई समझे तो यहां पर कहता है कि पहला जो होगा इसमें पहला क्या बंस का नाम जो पहला आ गया है वो बंस का नाम है और दुसरा इसका जाती का नाम है पहला बंस का नाम दुसरा जाती का नाम एक बंस में अनेक जाती भी हो सकते हैं एक जीनस में कम से कम एक जाती तो होगा ही एक जीनस में एक बंस में एक जाती तो होगा ही लेकिन एक बंस में एक से अधीक जातियां भी हो सकता है जैसे आप देखिए होमो क्या है बंस है होमो बंस है और सेपियन्स क्या है जाती है सेपियन्स जाती है इरेक्टर्स जाती है ह भी यहां पर कहा गया कि हूं होगी है यहां होमो बंस तो बंस क्या सहं में होमो में लगा हुआ टीनों में होमो लगा हुआ इसका बंस क्या है एक है बंस का नाम क्या है होमो है होमो बंस है तो होमो बंस हो गिया यहाँ पर बंस एक है जातिया इसका अनेक है एक ही बंस से अनेक जाती का यहाँ पर विकास हुआ तो दो नाम हो गया तो पहला नाम क्या वांस दुसरा नाम जाती है तो दो गो नाम ना हो गया एक ही जीव को दो नाम से जाना जाता है जैसे ग्यानी मानव का नाम कहेगा ग्यानी मानव का बैलिजिकल नाम क्या होगा बैग्यानिक नाम क्या होगा होमो सेपियंस कहते हैं और ह Homo Sapiens करते हैं दो चीजा लगा होता है Homo Sapiens Homo Sapiens मेड़क कह together मेड़क तो राना टिगरीना राना टिगरीना कहते हैं करते हैं बाग कहते हैं Его क myth यहां पर पैन्थेरा टिग रीज टैगर लॉयन का पैन्थेरा लियो अरे भाई तो पैंथेरा पैंथेरा तो जीनस एक के है जीनस एक है बंस एक है जैसे हम लोग करते हैं ध्याम देते हैं अगर हम लोग करते हैं टाइगर का लेते हैं टाइगर का लेते हैं तो टाइगर का लेते हैं तो टाइगर का लेते हैं तो टाइगर का करते हैं पैंथेरा पैंथेरा लियो करते हैं लिए भाई तो पैंथेरा लियो हो गया और पैंथेरा टिग्रीज हो गया तो आप कह सकते हैं कि सर यह पैंथेरा पैंथेरा दोनों जो है या अस्पीसिस नहीं है यह क्या है जीनस है बंस दोनों का एक समान है चाहे लॉइन का या टाइगर का लॉइन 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 पैंथेरा है पैंथेरा ही है सर पैंथेरा जो है एक जीनस एक के जीनस है एक ही बंस है जैसे यहां पर बताएं कि होमो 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 एक के बंस है असेपिस इरेक्टर सेविलस जो है सब अलग अलग है तो एक बंस में अनेक जातिया तो एक बंस में कम से कम एक जाती या एक से ही, लेकिन एक से अधीक जातियां भी हो सकती है एक ही बन्स में और इसका दो नाम से आया, इसलिए कहते है इसको binomial nomenclature सब से पहले इसका वर्न किस ने किया था Lazarus Limious ने किया था इसलिए Lazarus Limious को binomial nomenclature का पहा जाता है पहादर और binomial nomenclature गर दुवी नाम पदती का जनक कि नहीं कहा जाता है आपका एंसर होगा करलास लिनियस को करलास लिनियस को दुवी नाम पदती का जनक कहा जाता है फादर आप बायो नोमियल नोमेनिक लेचर तो फादर आप बायो नोमियल नोमेनिक लेचर कौन कार्लस लिनियर्स यह दो स्विडेन के थे अब इन्होंने क्या पता लगाए इन्होंने अपना बुक में दस सिस्टेमा नेचुरी में इसका बनन केंटर किताब पहना सिस्टेमा नेचुरी है तो सिस्टेमा नेचुरी में इन्होंने इसका बनन विसेश रूप से भी किया है सिस्टेमा नेचुरी में तो हम लोग एक दिमाग में रखते हैं यहाँ पर अब प्रश्म होता है इतना तो जनकारी हम लोग को मिल गया कि बाइनोमियल नोमेल क्लेचर है क्या दुवी नाम का नाम होता है दो नाम मिल करके उस जीव को संकेती करता है उस जीव को बताता है इसी को हम लोग कहते हैं दुवी नाम पदती करते हैं दुवी नाम पदती में पहला जो नाम होता है वो बंस का होता है जबकि दूसरा नाम होता है वो अस्पिसिस का होता है एक बंस में कम से कम एक बंस में कम से कम एक जाती का जी हो सकता है अन्था एक बंस में एक से अधिक जाती भी हो सकते हैं इसका एक्जांपल मैंने यहां बताया है आपको कि यहां पर टाइगर है पर टाइगर और लियो इस दोनों का जो बंस है एक ही है लेकिन इसका स्पीसिस अलग है एक का ठीग्रीज है दुसरा का लियो है ठीग्रीज है तो टाइगर हो गया लियो है तो लॉयन हो गया उसी परकार मनुस में देखते हैं कि ये बंस का है ये बंस होमो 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 तीनों बंस है मतलब एक ही बंस है लेकिन आप जाती देख रहे हैं सेपियन से एक्टर से हैविलस है तो यह जाती अलग होगी है इसमें जैपिकास में मनुस्व का विकास में इस तरह का जो है वह मानो जाती का विकास में इस तरह का जातियां देखने को मिला अभी देखते हैं अत्याधूनिक दिमाग वाला जो है हम हैं जिसको नाम है homo sapiens हम लोग का ग्यानी मानव का बेग्यानिक नाम है homo sapiens मानो विकास में सभी मानों का नाम नहीं है homo sapiens उसका homo erectus है homo heavilis है ठीक है तो यह दिमाग में आप लोग रखते हैं चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अब प्रस्ट होता है कि बाइमोमियर ग्यार्लस लिनियस ने सबसे पहले इसके बारे में बताया इसलिए क्यार्लस लिनियस को father of bionomial nomenclature कहते हैं और इसकी बाद में इनका भुक का नाम सिस्टेमा नेचरी है यह दो चीच दिमाग में रखेगा पहला का father of bionomial nomenclature सार्लस लिनियस और दूसरा इनका किताब का न पूरा नां complete होता है biological नाम जो है वो दो नामों से complete होता है पहला book का नाम और दूसरा जाती का नाम पहला genus का नाम और अगर जीनियस कहाँ जाए तो एक जीनियस मैं एक एक कम से कम एक अस्पिसिस होना जरूरी है. दुसरा कहा जाए, एक जिनस में क्या एक से अधीक अस्पिसिस हो सकते हैं, तो हाँ ऐसा हो सकता है. जैसे आप पर एग्जाम्फल भी बताए हैं यहाँ पर फुरा सा आगे देखते हैं इसमें अगर कहा जाए कि आप लिखने का इसका नियम भी है दिखिएगा इसका लिखने का नियम भी है ऐसा नहीं कि जैसे पाएंगे हो ऐसे इसको आप लिख देंगे इसका नियम है इसका लोह है इसका लिखने का दुई ना पदती का नियम है इसमें तो नियम में क्या होए सबसे पहला हम वियां देते हैं इसमें नियम में जो भी लिखा जाता है वह लैटीन सब्द में लिखा जाता है और लैटीन सब्द में और यह लिखा जाता है यह लैटीन सब्द होता है यह लैटीन सब्द होता है यह लैटीन करते हैं तो टालिस में लिखते हैं यहां पर अगर लिखना है तो तो हैंसे लिखता तो इसको हम लोग करते हैं इन लिखना होगा तो आई एन, डी, आई, ए, न यहां पर इस तरह का घुमाक लिखा जाता है और घुमाक लिखा जा सकता है तो इसको आप सब्सक्राइब करते हैं जैसे हम लोग को कंट्री लिखना है एक कंट्री लिखा गया बहुत सब्द में लिखा जाता है तो यहां पर यह लेटिंग सब्द होता है जिसको यह इतालिक्स में लिखा जाता है इतालिक्स में क्या किया जाता है इसको लिखा जाता है तो इतालिक्स में यह लिखा जाता है ठीक है न रिखन इतालिक्स ठीक है न और यहां पर कहा जाता है कि यह जो पहला सब्द जो होता है यह पहला पहला नाम जो होता है अगर प जीनस अभी जश्ट बताए जबकि दूसरा नाम जो होता है इसका दूसरा जो नाम होता है तो पहला नाम जीनस होता है अग दूसरा नाम होता है उसको अस्पेसिस या जाती का नाम करते हैं तो पहला नाम जीनस अभी जश्ट बताए है दूसरा नाम अस्पेसिस एक दूसरा यह एपको समझ में आ गया होगा इसमें अगर इसमें हैं राइंटिंग से लिखते हैं हम लोग अगर अपने हाथों से लिखते हैं तो इसमें क्या किया हता है ज्यान देते हैं अगर हैं रीटेल करते हैं, तो हैंड रीटेल करते हैं, जो दोनों को अलग करके, जैसे हम लोग क्या लिखते हैं, अगर हम लिखें, होमो सेपियन्स लिखें, तो ऐसे लिखते हैं, होमो सेपियन्स, दिखें, तो यह इटारीस में नहीं लिखाया, अगर इटारीस में नहीं लिखाया हुआ इटारीस में नहीं लिखाया ति इसको हम लोग दोनों को करेंगे अंडरलाइन अगर इटारीस में नहीं लिखना है अपने हैंडराइंटिंग से लिख देना है ति इसको हम लोग क्या करेंगे जैसे लिखते हैं बैस सीधे में लिखे इटाइस में नहीं लिखा हुआ है सीधे लिखा हुआ है और इसको दोनों को अंडरलाइन कर देंगे बस तो अंडरलाइन करने से ही आपका एंसर सही माना जाएगा तो अंडरलाइन कर देते हैं तो हैं राइटिंग में लिखने से इसको अंडरलाइ करना पड़ता है अंडर लाइन करें अंडर लाइन करें दोनों को अनलाइन करना पड़ता है अगर हम लोग कहें कि इसमें हम देखते हैं कि अगर जीनस का जो पहला लेटर होता है वह कैप्टल जबकि अस्पीसिस का पहला लेटर होता है अस्मॉल यह भी दिमाग में रखना ह आपका यह दिमाग में आपको रखना है तो यहाँ पर अगर कोई कहे कि बताए कैसे लिखते हैं यहाँ पर तो हम लोग यह दिमाग में रखते हैं कि अगर जीनस दें जीनस आप पहला जो लेटर आप लिखते हैं वो क्या होगा capital होता है वो capital लिखना है बड़ा बड़ा अच सेकेंड में क्या होगा पहला लेटर जो है जीनस का पहला लेटर टैपकल होगा जबकि अस्पीसी ध्यांद देते हैं तो यह दिमांग में आपको रखना होगा यहां पर चार इसका नियम है लेटिं सब्द होता है यह इटरिस में लिखा जाता है पहला नाम जीनस का होता है दुसरा नाम अस्पीसिस का होता है इसलिए दुई नाम पत्ती हो गया पहला नाम जीनस का किसी भी जीव का दुसरा नाम अस्पीसिस का जैसे हम लोग करते हैं अगर हाथों से अगर लिखते ह तो इसमें आपको अगर इटालिस में नहीं लिखने आता है। तो क्या करेंगे हैं؟ हादों से हम मूदी लिद्ने जैसे होमो सेप्यंस लिखें। तो होमो को भी आप अब करदेंगे और सेपियंस को भी अंडर manner कर देंगे ठीक है तो आपका एंसर यहां पर complete माना जाएगा यह सही माना जाएगा आगे हम देखते हैं जीनस का पहला लेटर capital होना चाहिए और a species का पहला लेटर a small होना चाहिए जैसे यहां पर देखिए यह homo लिखा हुआ है अगर हम लोग लिखें पर लिखते हैं यहां से अगर ध्यान देते हैं यहां से लिखते हैं मैंगी फेरा इंडिका अब अड़िढलाइन कर देंगे इसको भाई आप दिमांद भी रख़िए कि आअम पर जीनस का पहला रेट जे टेप्टर लिखाया यह टेप्टर लिखा गया थे अस्मॉल लिखा किया है तो lean लिख जेते हैं हला कि यह जो है अब उतना नहीं लिखा जाता है लेकिन अगर नियम पूछे तो नियम में आपको डाल देना है linear ने इसे नाम दिया इसलिए lean लिखा गया L I double N short name L I double N linear short name लिखा गया हला कि अब जो नियम में इसको लिखना है पुरा नाम अगर कहें तो नाम में सब्का बैग्यानिक का नाम अंति में लगबग नहीं लिखा है binomial nomenclature इसको दिमांग में रखेगा याद कर लिजेगा what is binomial nomenclature ठीक है तो आप लोग जो बने रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब नहीं किये निव बिद्यार्टी सब्सक्राइब कर देंगे यदि आपको मालुम है कि अगर आप इस ग्रूप में नहीं जुड़े हैं तो आप ग्रूप में जुड़ने के लिए क्या करें यहाँ पर 11th बायो लिख करके 9708495 पर सेंट कर देंगे ठीक है न जो बिद्यार्टी नहीं उनके लिए यहाँ पर क्या करेंगे आप लोग क्या करेंगे 11th बायो लिख करके आप सेंड कर दीजिए जिसे कि आपको हम अपने ग्रूप में जुड़ ले और समय के अनुसार आपको सुझना मिले क्लास के बारे में तो 11th बायो टाइप कीजिए अपने मोबाइल में और 970-841-9515 पर सेंड कर दें जिसे कि आपको नोटिपिकेशन आराम से मिल सके ठीक है तब तक के लिए धन्यवाल आप स्क्रीन सोट भी ले सकते हैं ठीक है ओके झालता बांप तक के लिए दो कि लिए।सस्ट्स्तर आराम से खरभ़रampa का लिए भी यादान आराम Шथा आराम से आरामा तक के अवाल आरामा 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 पालामा आराम आरामा रिए हैं झाल झाल